राधे राधे एवरीवन, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि निर्जला एकादशी के दिन पूजा के लिए हमें क्या-क्या सामग्री चाहिए होगी। जेठ मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली एकादशी तिथि को निर्जला एकादशी के रूप में मनाया जाता है। निर्जला एकादशी साल में आने वाली सभी एकादशियों में सबसे बड़ी एकादशी मानी जाती है। निर्जला एकादशी का पूजन करने के लिए सबसे पहले हमें चौकी या पट्टा चाहिए होगा। आप चाहे तो आप चौकी लगाकर ये पूजा कर सकते हैं और आप चाहे तो अपने घर के मंदिर में जहां पर रोजाना आप पूजा करते हैं वहां पर भी आप पूजा कर सकते हैं। अगर आप घर के मंदिर में पूजा कर रहे हैं तो मंदिर में आप पीले रंग का आसन बिछा लें। यहाँ पर मैंने एक चौकी ले ली है, उसके ऊपर बिछाने के लिए मैंने पीले रंग का कपड़ा लिया है, तो पीले रंग का ये वस्त्र हम ले लेंगे। साथ ही भगवान विष्णु की कोई भी फोटो या मूर्ति हम ले लेंगे, यानी भगवान विष्णु का कोई भी स्वरूप हम लेंगे पूजा करने के लिए। आप चाहें तो लड्डू गोपाल जी की पूजा भी आप इस दिन कर सकते हैं। इसके साथ ही हमने दिया और धूप ले लिया है, तो देसी घी का दिया आप ले सकते हैं या आप तिल के तेल का दिया भी ले सकते हैं। निर्जला एकादशी के दिन जल दान करने का बहुत अधिक महत्व होता है। तो मिट्टी का जो कोरा घड़ा आता है उसमें जल भरकर जब आप दान करेंगे तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। घड़े के कंठ पर आप कलावा बांध लें, घड़े पर स्वास्तिक बना लें और इस घड़े को हमें कंठ तक जल से भर लेना है। फिर इसमें दो चार चीनी के दाने डालेंगे। बहुत ज्यादा चीनी नहीं डालनी है मटके में, क्योंकि मटका खराब हो जाता है ज्यादा मीठा डालने से। तो नाम मात्र के दो चार चीनी के दाने डालेंगे और फिर इसको कंठ तक जल से भर के दान करते हैं। इसके साथ ही हमें पूजा के लिए एक लोटा शुद्ध जल ले लेना है। भगवान विष्णु के लिए हमें यहाँ पर जनेऊ लेना है, तो अगर जनेऊ आपके पास है तो जनेऊ ले लीजिए, जनेऊ नहीं है तो कोई बात नहीं, जो कलावा है उससे भी आप जनेऊ बना सकते हैं। तो वस्त्र स्वरूप कलावा ले लिया है। इसके साथ ही तिलक करने के लिए हमें पीला चंदन लेना है। एकादशी की पूजा में तिल का बहुत अधिक महत्व होता है, तो पूजा के लिए यहाँ पर मैंने तिल ले लिए हैं। साथ ही दिया जलाने के लिए हम माचिस ले लेंगे। दक्षिणा हमें जरूर लेनी है, तो यथासंभव आप दक्षिणा ले लीजिएगा। और भोग के लिए आप कोई भी ऋतु फल ले सकते हैं, खरबूजे, आम, तरबूज, कोई भी ऋतु फल आप भोग में समर्पित कर सकते हैं। इसके साथ ही तुलसी हमें जरूर लेनी है और एकादशी के दिन तुलसी ना तोड़े, एक दिन पहले ही आप तुलसी को तोड़ के रखें। विष्णु भगवान के भोग में तुलसी अवश्य समर्पित करते हैं। साथ में ही जो भी फूल आपको मिल जाए आप वो फूल ले सकते हैं। अगर खुले फूल मिल जाए तो खुले फूल ले लीजिए, अगर आपको फूलों की माला मिल जाती है तो आप फूलों की माला ले लीजिए। एकादशी के दिन मीठा पानी दान किया जाता है, तो मटके में दो चार चीनी के दाने डाल दें, बाकी चीनी आप मटके के ऊपर रख के दान कर दें। सारी चीनी डालेंगे तो मटका खराब हो जाएगा, तो चीनी हमें जरूर लेनी है। इसके साथ ही पंखा जरूर दान किया जाता है। देखिए गर्मियां आ जाती हैं जेठ के महीने में, तो जल और हाथ का जो ये पंखा होता है इसके दान का ज्यादा महत्व होता है, तो हो सके तो आप एक पंखा भी जरूर ले लीजिएगा। तो देखिए ये वो टोटल सामग्री है जो हमें निर्जला एकादशी के पूजन के लिए चाहिए होती है।
फ्रेंड्स, nirjala ekadashi के दिन अगर आप ज़्यादा दान ना भी कर पाएं तो जल का दान आप जरूर जरूर करें, क्योंकि निर्जला एकादशी के दिन जल का दान करने से बहुत अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। और निर्जला एकादशी के दिन व्रत और पूजा करने से हमें बारह एकादशियों के व्रत पूजा के समान फल प्राप्त होता है। निर्जला एकादशी के व्रत की पूजा कैसे करनी है, निर्जला एकादशी की व्रत कथा क्या है, ये सभी वीडियोज आपको चैनल पर मिल जाएंगे। सभी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उन्हें भी एक बार जरूर देखना। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। राधे राधे।